जरूर इसको ध्यान से सुने क्योंकि यह आपके बहुत काम की है वैसा कि सब के काम थे वाद को संतुलित रखना है अगर जिन्दगी भर तो शुद्ध तेल खाओ यह पहली बाद शुद्ध तेल खाओ अब आपके में तुर्ण सवाल आएगा क्या हम तेल शुद्ध नहीं खा रहे हैं हाँ आपका तेल शुद्ध नहीं है जिन जिन को घर में वाद की बीमारी है समझ लो तेल किसी का शुद्ध नहीं है आप बोलेंगे जी हम तो बजार से लाए है डबल रिफाइंड ट्रिपल रिफाइंड ये डबल रिफाइंड ट्रिपल रिफाइंड बाने जहर तेल नहीं आपको मालूम है ये डबल रिफाइंड टिपल रिफाइंड चक्कर क्या है तेल जो होता है ना जो तेल मिल से निकाला जाता है जैसे तिल जैसे सरसों जैसे नारियल जैसे मुंफली आपने दे दी किसी तेल मिल वाले को उसमें पीस के तेल निकाल दिया ये है शुद्ध तेल ये खाओ तो फिर बाकी तेल क्या है बाकी में समय मिलावट वो मिलावट पता है क्या है तेल को जब रिफाइन करते हैं तो तेल की चिकना ही निकालते है और जब तेल की चिकना ही निकल जाती है तो तेल पानी हो जाते है और तेल की जब एक बार चिकनाई निकाली जाती है तो उसको करते है रिफाइनिंग और फॉइल जब दो बार चिकनाई निकालते है तो डबल रिफाइनिग और तीन बार निकाल लिया तो ट्रिपल रिफाइनिग तो बचा क्या उसमें पानी है वो तो आप चिकनाई से घबराने लगे आज कर हाँ और डॉक्टरों ने डरा दिया कॉलस्ट्रोल बढ़ जाएगा जी चिकनाई मत खाना मैं आपको तो कहने आया हूँ ये कि चिकनाई खाना देख के खाना कौन सी खाने लाइक है कौन सी खाने लाइक नहीं है चिकनाई दुनिया में दो तरह की है एक अच्छी और एक बुरी बुरी चिकनाई कभी मत खाओ और अच्छी चिकनाई जरूर खाओ जो अच्छी चिकनाई होती है वो शरीर में बढ़ाती है High Density Lipoprotein HDL यह अच्छी चिकनाई और जो बुरी चिकनाई है वो बढ़ाती है LDL Low Density Lipoprotein तो वो चिकनाई कभी मत खाओ जिससे LDL बढ़े वो खतरनाक है और वो चिकनाई जरूर खाओ जिसससे HDL बढ़े क्योंकि उसकी जरूरत है यह जो अच्छी चिकनाई आप में खाओगे तो क्या होगा वो भी बता दूँ आपका शरीर चूसे हुए आम के जैसा हो जाए आम चूसने के बाद कैसा दिखता है ऐसा हो जाए बश्रूर चिकनाई तो खाओ नहीं तो शरीर की चमक चली जाएगे यह जो चहरा चमकता है으 हमारा यह चिकनाई के कारण अगर चिकनाई नहीं है शरीर में तो पिलपिला हो जाएगा देखने में अच्छा ही नहीं लगेगा तो चिकनाई तो खाओ अच्छी वाली अब आप पूछो जी अच्छी चिकनाई कहा मिलती है अच्छी चिकनाई मिलती है शुद्ध तेल शुद्ध तेल मैंने बता दिया नारियल, सरसों, तेल, मुंखली उसको मिल में डाला, मशीन में सीधे तेल लिखला कुछ मिलाया नहीं, कुछ किया नहीं वो तेल शुद्ध, वो खाओ जिन्द की वर खाओ, कोई तकलिफ नहीं आने वरे क्योंकि शुद्ध तेल से HDL बढ़ता है और वो हमें चाहिए अशुद्ध तेल मत खाओ अब अशुद्ध तेल कौन सा? रिफाइन तेल, डबल रिफाइन तेल, ट्रिपल रिफाइन तेल, डालडा सबसे खतरना का शुद्ध तेल है डालडा वेजिटेबल आइल है तो वेजिटेबल आइल मत खाओ, रिफाइन तेल मत खाओ, डालडा मगरा मत खाओ ये तेल से जिन्द की भर बचो शुद्ध तेल खाओ किसका खाए जो आपकी तासीर को सूट करे मुस्ताफा किसी को लगता नारियल का तेल अच्छा तो नारियल का खाओ तिल का किसी को सूट करे तिल का खाओ मुफली का करे मुफली का खाओ वैसे आप जहां रहते हो, यहां के लिए नारियल तेली अच्छा जब आप राजिस्थान जाओगे तो वहां के लिए सरसों का तेल अच्छा जब आप जम्मु कश्मीर जाओगे वहां के लिए तिल का तेल बहुत अच्छा पहाड में रहें तो तिल का तेल, मैदान में रहें तो सरसों आदी का तेल और समुद्र के किनारे रहें तो नारे रहें शुद्ध खाओ कभी तकलीफ नहीं आए और जिन दिए में वाद का कभी कोई रोग नहीं आएगा शुद्ध तेन की इतनी ताकत है वाद के असी रोग हैं असी शुरील में घुट्टों का दर्द, कमर का दर्द, कंदे का दर्द, जोडों का दर्द ऐसे असी रोग है ये सब रोगों से बच जाओगे शुद्ध तेन को अब कहां से आएगा मदुरही में ढूडो कोई तेन मिल है क्या नहीं है तो लगा लो बहुत सस्ते में मशीन आती है आज कर जो गुजराथ वाले भाईब है ना राज़कोर्ट में मैंने देखा शुद्ध तेल लिकाले की मशीन पचास हजार की है और वो इतनी छोटी है कि दस फिट लंबा कमरा दस फिट चोड़ा कमरा उटने में लग जाती है और सब तरह के तेल लेकी मशीन से निकलाते है नारियल का भी निकलता है सरसों का भी निकलता है तेल का भी निकलता है मुखली का भी उसी मशीन से निकलता है तो पचास हजार के मशीन का ओडर दे दो यहां लगना लो क्या मुश्क्व है अपनी अपनी नारियल लेके जाओ तेल निकल वागे लाओ मुँखली लेके जाओ तेल निकल वागे और या तो कोई पुरानी तेल मिल होगी ढूड लो उसे जिन्दा कर दो बंद हो गई होगी फिर वापस चालू कर और नहीं तो मेरी बात मानो एक लकड़ी का कोलू बन वानो बड़ाई यहां है पंदरे बीस हजार में लकड़ी का को कोलू बन जाता है जो बेल से चलता वो सबसे बढ़ी आए उसमें से तेल लिकरवा के खाओ जिन्दगी में कभी भी बात का रोग नहीं आए और नहीं तो तैयार रहो असी रोग आएंगे और सारी कमाई आपके जिन्दगी की इन रोगों में ही चली जाए तो आप तैय कर लो क्या करना मैंने तो बता दिया भईया शुदू तेल खाओ एक मशीन लगवाओ नहीं तो कोलू लगवाओ बेल से चलवाओ बड़ा पुन्नी मिलेगा आपको भी और जिसका तेल निकालोगे उसको अब मैंने तो बहुत तेल वालों को देखा वो ठोकट में तेल निकालते हैं पैसे भी नहीं ले